Very good morning to all. Welcome to Rankers Gurukul and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आज के सेशन में आप लोगों की बेसिक से biology को शुरू करने के लिए भी तैयार होंगे। तो एक बार सभी मुझे बता देंगे कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों को ऑडियो और वीडियो यहाँ पर क्लियरली आ रहा है, सभी को आवाज़ प्रॉपरली सुनाई दे रही है, सब कुछ दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैम आज हम बात करने वाले हैं अपने उस सब्जेक्ट के बारे में जिससे डर तो लगता है, सबको लगता है, लेकिन डर के आगे ही जीत है। बात वही है कि हमें एक एक चीज़ को समझ के चलना है। चलिए, सभी को ऑडियो वीडियो क्लियर है। गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राधे राधे, जय हिंद। तो इसी के साथ जैसा कि सभी को पता है, जीव विज्ञान या biology के बारे में बात करने वाले हैं। अब कुछ डाउट्स थे आपके मन में कि मैम ये mission 2024 की जो हम बात कर रहे हैं, इसमें हम किन किन एग्जाम्स को फोकस करने वाले हैं, क्या कुछ यहाँ पर रहने वाला है और हम कैसे अपनी biology को पढ़ने वाले हैं। पहली चीज़ तो आज के सेशन में इसी चीज़ को हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद अपने कंटेंट पे अपने चैप्टर को यहाँ पर शुरू करने वाले हैं। क्लियर है सबको? चलो, तो एक बिल्कुल बेसिक सी कहानी कि मैम हम बात कर रहे हैं जीव विज्ञान के बारे में। ये सब्जेक्ट ऐसा है जो आपके हर एक एग्जाम में हेल्प करता है, चाहे आप एसएससी दे रहे हो, चाहे आप रेलवेज दे रहे हो। और उनके अंदर अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चंस भी आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, मतलब अगर मैं पूरी विज्ञान के बारे में चर्चा कर रही हूँ तो विज्ञान के अंदर अगर वेटेज रखता है वो आपका साइंस में biology का काफ़ी अच्छा वेटेज रहता है। biology या हम बात करेंगे जीव विज्ञान के बारे में। सबसे पहले कि मैम देखो, पूरी ये जो biology रहेगी ये हमारे हर एग्जाम को कवर करते हुए रहेगी। हम टॉपिक के साथ जो थ्योरी रहेगी उसके बाद हम क्वेश्चंस को भी करेंगे, जैसे हम आज के सेशन में करने वाले। पहले अपन बात करेंगे कुछ थ्योरी के बारे में और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में। आप बोलेंगे मैम मैंने biology पहले पढ़ रखी है, अब मैं क्या करूं, क्या मैं दोबारा से शुरू करूं या नहीं करूं। देखो, अपडेटेड हर तरह से हमें रहना बहुत ज़रूरी है। हम कहेंगे अभी 2022 में 23 में दोबारा से आपके कुछ ना कुछ नए क्वेश्चंस हैं, उस आधार पे आपका जो पूरा सिलेबस होता है, जो कंटेंट होता है, उसको भी चेंज करना यहाँ पर पड़ता है। तो हम उसी हिसाब से काम करेंगे। हम सबसे पहले जो भी आपका लेटेस्ट पैटर्न है उस आधार पे आपके कंटेंट को, साथ में उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो मन में था ना कि मैम एक बात बताओ, हमने जो पहले पढ़ रखी है बहुत अच्छी चीज़ है, मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए बिल्कुल बेसिक से, मतलब कहते हैं कि जिसको कुछ भी नहीं पता, जिसको नहीं पता कि मैम biology में biology वर्ड का मतलब क्या है, मैं कुछ इस प्रकार से आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। और इसको लेकर के चलेंगे हम एडवांस तक कि जिससे तुम्हें टफ से टफ शब्द भी क्या हो जाए, याद हो जाए, समझ में आ जाए, आपको रटने की जरूरत ना पड़े, खुद ब खुद आपको क्लास में चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएं। क्लियर है? नोट्स आप लोग क्लास के अंदर साथ साथ भी बना सकते हैं और आपको पीडीएफ मिल जाएगी आपके टेलीग्राम ग्रुप पे, rankers gurukul पे, वहाँ से भी आप अपने नोट्स को बना सकते हैं। अगर आप पीडीएफ से चाहते हैं तो आप पीडीएफ से बना सकते हैं। अगर आप साथ में क्लास के नोट्स को जो आपके क्लास में चल रहे हैं वो बनाना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए हेल्पफुल यहाँ पर रहने वाला है। स्टार्ट करेंगे अपने सब्जेक्ट को। बेसिक डिटेल्स, जो बेसिक क्वेश्चंस आपके मन में थे वो I hope कि सभी यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। चलो शुरू करते हैं सबसे पहले अपने इस सब्जेक्ट के बारे में, biology के बारे में। जैसे मैंने तुमसे एक छोटी सी चीज़ कही थी, अब ध्यान सिर्फ टॉपिक के ऊपर कि मैम हमें रटना नहीं है, हमने क्या करना है, हमने मोस्टली सब जितने भी वर्ड्स हैं उनको ब्रेक करके उनका मतलब समझना है। मैं एक स्टार्टिंग ही करूँ, मैंने कहा भाई आपको बिल्कुल भी नहीं पता क्या है जीव विज्ञान। हिंदी में तो चलो तुम समझ गए कि जीवित चीज़ों का विज्ञान यहाँ पर ये कहना चाह रहा होगा जीव विज्ञान है, लेकिन एक्चुअली में ये जो वर्ड है ये दो ग्रीक शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, जिसमें दो वर्ड्स आते हैं, एक होता है बायो और दूसरा होता है लोगोस। बायो वर्ड का मतलब होता है जीवित, बायो वर्ड का मतलब होता है जीवित। और यही अगर मैं बात करूं लोगोस, यानी कि हम किसी के अध्ययन के बारे में चर्चा कर रहे हैं, हम कह सकते हैं जीवित या लिविंग चीज की स्टडी के बारे में बात करी जा रही है। अब ये जो दोनों वर्ड्स हैं ये कौन सी भाषा से लिए गए हैं? ये ग्रीक भाषा से लिए गए हैं। ये ग्रीक लैंग्वेज के वर्ड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो मैम जैसे हमने ये समझा ऐसे ही हम हर एक चीज़ को यहाँ पर समझेंगे। क्लास क्लास आप लोगों की डेली सुबह ग्यारह बजे होगी और सिलेबस जो है बेटा देखो पूरा आप लोगों को कराया जाएगा, ऐसा नहीं है। आप लोग का जो एप्लीकेशन पर पेड बैच है वो भी आपका एक तारीख से स्टार्ट होने वाला है, तो पूरी चीज़ें आप लोगों को कराई जाएंगी। mission 2024 को अपन यहाँ पर टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। 2024 में आने वाली तुम्हारी विज्ञान से डर जो है वो करना है अपने को खत्म। क्लियर है? ग्रीक भाषा से लिए गए ये शब्द हैं जिसका नाम है बायो प्लस लोगोस। इसके अध्ययन को, मतलब जीवित चीजों के अध्ययन को, हम ये इसकी डेफिनेशन यहाँ पर बनाते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए भैया biology क्या है, तो it is the study of living things. यह जीवित चीजों का अध्ययन कहलाता है, जीवित जीव का अध्ययन। अब बात आती है कि इसकी खोज किसने करी थी, सबसे पहली बार इस पूरी biology के बारे में किसने पढ़ा था, किसने समझा था। ठीक, एक जनाब थे जिनका नाम था अरस्तु, आप लोगों ने सुना होगा एरिस्टोटल। मतलब उन्होंने एक सब्जेक्ट नहीं, एक पूरी biology नहीं, और भी अन्य शाखाओं के ऊपर काम किया। उन्होंने देखा कि यार कुछ जीव ऐसे हैं जो चल फिर रहे हैं। कुछ जानवर उन्हें दिखाई दिया, अब उन्हें तो नहीं पता था ना उस टाइम पर कि ये जानवर है। उन्हें दिखा कि कुछ ऐसे हैं जो कि चल रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो स्थिर हैं। बाद में उनकी विशेषताओं पर पता लगाया उन्होंने, लेकिन सबसे पहले इस पूरे विज्ञान की जो शाखा जिसे आप पढ़ते हो biology के नाम से, इसके जनक के रूप में हम नाम याद करेंगे अरस्तु साहब का, एरिस्टोटल का। ठीक है, अरस्तु साहब का, एरिस्टोटल का। तो यहाँ कहा जाता है कि इसके जनक कौन है, वहां आप नाम लिखेंगे अरस्तु साहब का। Next important question, father of biology Aristotle को कहा जाता है, जीव विज्ञान के जनक। इन्होंने बाद में इस पूरी biology को दो शाखाओं में भी बांटा। उन्होंने ये देखा कि यार कुछ ऐसे हैं जो कि चल फिर पा रहे हैं, जो कि इजीली मूव कर रहे हैं। अब जो चल रहे हैं, जिनके पास हाथ पांव हैं, जिनके अंदर लोकोमोशन दिख रहा है, या मैं कहूँ जो गतिशीलता के साथ मूव कर रहे हैं, वो उन्होंने रख दिया एक दूसरी ब्रांच में जिसका नाम रखा जूलॉजी। मतलब इन्होंने कंप्लीटली दो अलग अलग शाखाएं बनाई। एक शाखा बनाई थी जूलॉजी। अब देखो जूलॉजी में नाम आ रहा है जू, जू में आप क्या देखते हो, जानवर देखते हो, याद रहेगा कि मैम जूलॉजी, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जंतु विज्ञान, इसमें हम सभी जंतुओं के बारे में बात कर रहे हैं। जू मतलब हम एनिमल से संबंधित बात कर रहे हैं। आप कहेंगे मैम इंसान क्या है, मानव भी तो एक सोशल एनिमल है। क्यों भाई, मानव भी तो एक सोशल एनिमल है। मैम पूरा biology, हाँ हाँ पूरा biology आपका रहेगा, काहे परेशान होते हो। बीएसएससी बिहार के लिए भी, बिहार के लिए भी रहेगा आपका, रेलवेज हो, एसएससी हो, थोड़ा बेसिक से बस चीज़ों को समझते हुए चलना, हम बढ़िया तरीके से आपके पूरे सिलेबस को कराने वाले हैं। जूलॉजी मतलब हम जानवरों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, तो जूलॉजी क्या है, it is the study of animals, यानी कि जंतु का अध्ययन। यही इन्होंने ये देखा कि यार कुछ तो पेड़ पौधे हैं जो कि मूव नहीं कर रहे हैं, उनको उन्होंने एक अलग शाखा में रखा जिसका नाम था बॉटनी। ठीक है, जिसका नाम था बॉटनी। हिंदी में बात करेंगे पादप विज्ञान इसको कहा जाता है, पादप विज्ञान, study of plants, study of plants, पादप का अध्ययन। जितने भी पेड़ पौधे आप देखते हैं वो सब इसी शाखा के अंदर आते हैं। अब मैम इनके भी, क्योंकि ये दो अलग अलग हमने ब्रांचेस बना दी, एक जूलॉजी बनाई है, दूसरी बॉटनी बनाई है, इनके भी तो कोई अपने अपने रिस्पेक्टिव जनक होंगे, कोई किसी ने इसकी भी खोज करी होगी, तो दोनों के अलग अलग आपके जनक कहे जाते हैं। अगर हम इसके फादर की बात करें, यानी कि जंतु विज्ञान के जनक की बात करें, वहां वापस से आपको अरस्तु साहब का ही नाम याद रखना है, एरिस्टोटल, जिन्हें हम अरस्तु के नाम से जानते हैं। और अगर बॉटनी की बात करूं, प्लांट्स के बारे में थोड़ा सा अलग से नाम याद करेंगे जिसका नाम है थियोफ्रेस्टस। थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है बॉटनी का जनक, फादर ऑफ बॉटनी।
थियोफ्रेस्टस। अब देखो हुआ क्या था, हुआ क्या था कि मैम बहुत सारा जब ऐसे सामने हमारे कुछ बिखरा हुआ रहता है ना, हम भी अगर अपने कहीं घर में जा रहे हैं और या कहीं लाइब्रेरी में जा रहे हैं, कहीं अपने स्टडी रूम में जा रहे हैं, हमें दिख रहा है सब कुछ बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ है। अब उस बिखरे हुई चीज़ को समेटना बहुत ज़रूरी है कि जिसकी विशेषताएं जैसी हैं उनको उस तरफ रख दिया जाए, ठीक है, जिसकी जैसी सेम कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तुम्हें पता है कि मुझे मैम सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, मैं मैथ्स की किताबें एक तरफ रखूँगा, साइंस की एक तरफ रखूँगा, इंग्लिश की एक तरफ रखूँगा, रीजनिंग की एक तरफ रखूंगा। आप भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इन्होंने भी कुछ ऐसे ही किया, जानवरों को एक तरफ किया, पा, पादप जितने भी थे एक तरफ किया। अब बोले यार हमने तो कर दिया, लेकिन आगे कैसे काम चलेगा, आगे किसी और ने अगर अध्ययन किया तो वो कैसे इस चीज़ को समझेगा। तो वहां इन्होंने अपनी एक किताब लिखी, जिस किताब के ऊपर प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इसकी किताब का नाम क्या है, किस किस में इनके पूरे वर्गीकरण को लिखा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने अपनी अपनी एक किताब लिखी थी, उस किताब का नाम जरूर याद रखना। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था हिस्टोरिया एनिमेलियम। हिस्टोरिया एनिमेलियम, देखो नाम में है Historia Animalium, history of animals, जानवरों का जितनी भी उनका पूरा स्टडी थी, जो भी इन्होंने अध्ययन किया था, उसका पूरा हिस्ट्री इन्होंने कहाँ लिखा, इस बुक के अंदर लिखा था। तो इन्होंने जो किताब लिखी उसका नाम पड़ गया हिस्टोरिया एनिमेलियम। बोलो बात समझेंगे नहीं समझे? ठीक है, तो ये किताब का नाम याद रखना है, इसको हम लिख सकते हैं हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स भी, बट हमसे जो पूछा जाता है वो इस नाम से पूछा जाता है, हिस्टोरिया एनिमेलियम। किताब का नाम ही तो पूछेगा, मतलब थोड़ी पूछेगा। दूसरी तरफ आते हैं कि हमारे पादप जीव विज्ञानी भी थे भैया, थे तो इन्होंने भी अपनी एक किताब लिखी होगी। इन्होंने जो बुक लिखी थी इसका नाम था हिस्टोरिया प्लांटेरम। हिस्टोरिया प्लांटेरम मतलब प्लांटेरम प्लांट से रिलेटेड वर्ड है। यहाँ एनिमल्स थे, आप नाम समझ गए, जंतुओं का अध्ययन, जंतुओं की हिस्ट्री, यहाँ पर प्लांट्स की हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, तो लिखेंगे हिस्ट्री ऑफ प्लांट्स। ठीक है, जितने भी पादप थे इनके बारे में पूरी डिटेल लिख दी, जो जो इनको समझ में आया था कि भाई मुझे दिख रहा है कोई प्लांट लंबा है, कोई घास दिख रही है, कोई लंबा या छोटा हर्ब है, श्रब है, जो भी इनको फीचर्स दिखे वो सब इन्होंने यहाँ पर नोट कर लिए। ठीक है, समझ आई बात? तो मैम यहाँ से ना तीन चार सवाल डायरेक्टली बन जाते हैं। कभी अगर पूछेगा कि इसके जनक कौन है, ये किताब कहाँ लिखी थी, इसके जनक कौन है, ये किताब इन्होंने कहाँ किस नाम से लिखी गई थी। इतना होने के बाद एक और विशेषता आती है कि मैम ये दो चीज़ तो ठीक है, चलो हम समझ गए, आपने जानवरों को अलग कर दिया, आपने प्लांट्स को भी अलग कर दिया, आप बताओ इनके नाम कैसे पड़े, इनके नाम कैसे पड़े। उसके लिए एक पूरी विज्ञान की अलग से शाखा बनी जिसका नाम है क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण।
चलिए क्लियर है सबको? शिवम पेड बैच आपका एक दिसंबर से शुरू हो रहा है। आपके एप्लीकेशन पे, आरजे विक्रमजीत एप्लीकेशन पे आप लोगों को जो बैच है कंप्लीट साइंस का वो आपको मिल जाएगा, आप वहां पर एक बार चेक कर सकते हो। वॉइस सभी को क्लियर आ रही है? पीडीएफ की बात करें तो पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी आपके टेलीग्राम पर। आपने अभी तक अगर rankers Gurukul Telegram channel join नहीं किया है तो एक बार जल्दी से उसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और वहां से आपकी जो भी इस पूरे क्लास की पीडीएफ है वो आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। क्लास के तुरंत बाद आपको वो मिल जाएगी। ये क्लास सीजीएल के भाई पूरे सीजीएल सीएचएसएल आपके हर एक mission 2024, मतलब 2024 में तुम्हारे जो एग्जाम जहां तुम साइंस को कवर करने वाले हो, जहां साइंस का पोर्शन है वहां ये हेल्प करेगा। मैम ऐसा तो नहीं है ना कि रेलवेज में पेट में पाचन किसी और एसिड से हो जाएगा और एसएससी में किसी और एसिड से होगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। बोलो जल्दी से, क्लियर? बेटा प्राइस वैसे फोर डबल नाइन है, बट एक दिसंबर से पहले यानी कि तीस नवंबर तक टू डबल नाइन में आपको पूरा साइंस स्पेशल मिल रहा है। फिजिक्स केमिस्ट्री पुष्पेंद्र सर पढ़ाएंगे, बायो आपकी मैं कवर कराऊंगी। तो आप लोग आरजे विक्रमजीत एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, वहां पे सारी डिटेल्स आप लोगों को बैच की मिलने वाली है, science special batch for all your exams जो भी आप करने वाले हैं। रोल नंबर वन प्रेजेंट प्रद्युमन। चलिए आ जाओ आगे बढ़ते हैं कि मैम इन्होंने इतनी कहानी कर दी। अब एक और शाखा, एक और ब्रांच हमने यहाँ देखी जिसका नाम है क्लासिफिकेशन, यानी कि वर्गीकरण। अब इस वर्गीकरण में हमने क्या-क्या चीजें देखी एक्चुअली में। अब तुम एक छोटी सी बात बताना, मैं आप लोगों को अभी फिलहाल नहीं देख पा रही हूँ, मुझे नहीं पता कि भाई, मुझे बस इतना पता है कि यहाँ क्लास में राहुल कुमार हैं, पूजा कुमारी हैं, ठीक है, मनीष रावत हैं, मुझे इतना पता है। अब अगर मुझे आप तक पहुंचना हो तो मैं क्या करूंगी, मैं सबसे पहले आपका एड्रेस पूछूंगी। आप बताओगे कि मैम मैं भारत के अंदर उत्तर प्रदेश जिले में आगरा डिस्ट्रिक्ट में इस कॉलोनी में इस गली में इस मकान नंबर में रहता हूँ। बोलो, बताओगे कि नहीं बताओगे? हाँ, यूट्यूब पर डेली क्लास होगा जीत, सुबह ग्यारह बजे डेली क्लास होगी। अब आप मुझे ऐसे ही बताओगे कि मैम ये पूरा डिटेल है, ये मेरा एड्रेस है, आप यहाँ पर मुझसे संपर्क कर सकते हो। ठीक है भाई, यही चीज हमारे कैरोलस लीनियस ने समझी। एक्चुअली में इसके जो जनक हैं, जो फादर हैं, वो कहे जाते हैं कैरोलस लीनियस। कैरोलस लीनियस साहब ने वर्गीकरण नाम की एक पूरी शाखा बनाई जिसमें वो ये जानना चाहते थे कि चलो तुमने कहा कि भाई ये एक एनिमल है, एनिमल में तुम पहुंच गए किसी भी ह्यूमन के पास, या मैं कहूँ किसी चूहे के पास, किसी बंदर के पास, तुम किसी भी के पास पहुंच गए, लेकिन उस तक पहुंचने के लिए इतने सारे जानवरों में मैं कैसे पता करूं कि ये पर्टिकुलर मुझे चूहा दिख रहा है या बंदर दिख रहा है। उसके लिए इन्होंने इस पूरी शाखा का एक डेवलपमेंट यहाँ पर किया, इसकी खोज करी और उसके बाद इन्होंने इसमें पूरी डिटेल बनाई कैसे कि हम इन सभी जानवरों को पहुंचने के लिए एक पूरा रास्ता बना देते हैं, एक टेक्सोनॉमी बना देते हैं। और उस टेक्सोनॉमी में सबसे ऊपर इन्होंने क्या रखा, सबसे ऊपर इन्होंने कहा कि देखो भैया मैं एक किंगडम बनाता हूँ, एक जगत बना देता हूँ, किंगडम यानी कि जगत, या तो वो जंतु जगत होगा या वो पादप जगत होगा। बोलो बात समझे। उसके बाद उन्होंने कहा चलो ठीक है, मैं जगत से भी और नीचे आता हूं, तो इस एनिमल किंगडम में, लेट्स सपोज कि मैं एनिमल किंगडम की बात कर रहा हूं, मैं जानवरों की बात कर रहा हूं, इसके अंदर और छोटी एक स्पीशीज पे जाते हैं कि और मुझे अगर ढूंढना हो तो वहां हमने बनाए फाइलम, ठीक है। फिर आता है क्लास, फिर आता है order, family, genus and the last one जिसको हम कहते हैं स्पीशीज। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से देखना है इसको, इसको कहते हैं हम स्पीशीज। मतलब मैम आप क्या कहना चाह रहे हो? तुमने बताया मैम मैं भारत में रहता हूँ, भारत के अंदर भी कहाँ रहता हूँ, उत्तर प्रदेश में रहता हूँ, मेरा स्टेट हो गया। उसके अंदर भी मैं आगरा में रहता हूँ, आगरा में भी मेरा मोहल्ला कौन सा है, मेरी गली कौन सी है, मकान नंबर कौन सा है, तब जाके तुम पता चलेगा ना कि तुम कहाँ पर बैठे हुए हो एक्चुअली में। तो भाई साहब वो जो स्पीशीज है ये सबसे छोटी इकाई होती है वर्गीकरण की, जहां से हम पता कर सकते हैं कि हम बात किसकी कर रहे हैं, हम मानव की कर रहे हैं, किसी प्लांट की कर रहे हैं। जब भी हम नाम पढ़ते हैं ना, हमने कहा मानव है, होमोसेपियंस कहा जाता है। अब होमोसेपियंस तुम्हें तो पता चल गया, लेकिन होमो में भी हो सकता है कुछ और स्पीशीज हो। तो सबसे छोटी इकाई वर्गीकरण की स्पीशीज को कहा जाता है, जिसमें केवल एक, जिसकी भी आप बात कर रहे हो वो प्रजाति आपको दिखाई देगी, वो प्रजाति आपको दिखाई देगी, और सबसे बड़ा वो आपका किंगडम या जगत को यहाँ पर कहा जाता है। तो इसको भी याद करने की मैम ट्रिक है, इसको भी याद करने की ट्रिक है कि सबसे ज्यादा अगर जानवर होंगे, जीव होंगे, वो कहाँ होंगे, किंगडम में होंगे, और सबसे कम कहाँ होंगे, स्पीशीज में होंगे। मतलब वो तो अकेला एक है ही है। इसको याद करने के लिए एक लाइन याद रखना कि कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक। अरे मैडम ये कौन सी ट्रिक है, सुनो इधर ध्यान दो। बिल्कुल एन के कुंभी फ्री क्लास यूट्यूब पर रहेगा, बिहार में रहता हूँ, बिल्कुल आप ले सकते हो। रोज़ सुबह ग्यारह बजे आपकी फ्री क्लासेस जो है वो यूट्यूब पर रोज़ सुबह ग्यारह बजे चलेगी। क्लियर? अब इधर कि मैम घर में जितने भी पॉट हैं उनको साफ रखना चाहिए, वरना फैमिली बीमार हो जाएगी। सिंपल सी बात है, घर में तुम साफ सफाई नहीं करोगे तो क्या होगा, घर वाले बीमार पड़ेंगे, एक ना एक टाइम कुछ ना कुछ जीव बनेंगे, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आएंगे। तो यही एक छोटी सी ट्रिक याद रखना, कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक। घर के पॉट साफ रखें वरना फैमिली बीमार हो जाएगी। और इसी से हमने पूरा वर्गीकरण का एक पूरा सीक्वेंस याद किया। इसको कहते हैं टेक्सोनॉमी, या इसको विज्ञान की उस शाखा के अंदर पढ़ते हैं जहां हम पूरा वर्गीकरण देखने वाले हैं कि आखिर हमने जानवरों और प्लांट्स को वर्गीकृत कैसे किया। ये एक लंबी कहानी है और इस कहानी को जो समझ गया उसने जीव विज्ञान का बेसिक समझ लिया कि अच्छा ये फंडा है क्या, क्योंकि इसी के अंदर आप पढ़ोगे पूरा प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम, जो ट्रेंडिंग टॉपिक है। तो ऐसा नहीं कि मैम सीधे सीधे पढ़ा दो रटा दो, नहीं, अब रटना नहीं है, अब समझना है। इसीलिए आप लोगों को ये चीज़ हर बार समझाई जाती है कि भैया समझो चीज़ों को, घरों में पॉट को साफ रखो वरना फैमिली क्या हो जाएगी, बीमार हो जाएगी। So kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ये पूरा एक आपका हायरार्की बना दी हमने कि सबसे बड़ा कौन है, किंगडम है, सबसे छोटी क्या है, स्पीशीज है। यहीं पर जब ये पूरी स्पीशीज की इन्होंने वर्गीकरण कर दिया, इसके जनक का नाम याद रखिएगा कैरोलस लीनियस है। इन्होंने काफ़ी सारी किताबें भी लिखी थी, उन किताबों के नाम जैसे कि हम बात करें सिस्टमा नेचुरी, ठीक है, एक किताब इन्होंने ये लिखी थी। दूसरी इन्होंने लिखी थी स्पीशीज प्लांटेरम, स्पीशीज प्लांटेरम, एक लिखी थी जेनेरा प्लांटेरम। इंग्लिश हिंदी दोनों में किताबों के नाम सेम थे। तो ये कुछ किताबें थी जो इनके द्वारा लिखी गई थी। साथ में इन्होंने एक पद्धति और दी थी जिसको कहते हैं बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। बड़े ध्यान से समझना, कैरोलस लीनियस ने नामकरण भी करा था। इनका ये मानना था कि भाई देखो तुमने एक काम तो कर लिया, एक काम क्या करा तुमने, हाँ भी जल्दी से बताओ, एक काम तुमने क्या करा, तुमने करा वर्गीकरण कि अच्छा मैम ये बिखरी हुई चीज़ें मैंने ना जानवर एक तरफ कर दिए, प्लांट एक तरफ कर दिए, मेरे को समझ में आ गया। अब मैं क्या करूं, अब मुझे उनका नाम भी तो देना पड़ेगा कि मुझे उस जानवर को बुलाना है कि वो बंदर है, बिल्ली है, कछुआ है, तो मुझे उसका नाम भी देना पड़ेगा। नाम देने के लिए इन्होंने एक पद्धति शुरू करी जिसका नाम है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। बहुत बच्चे कह रहे थे कि मैम बेसिक नहीं पता हमें कहाँ से आए ये सारे नाम। इन्होंने बनाया था द्विपद नामकरण, द्विपद नामकरण। अब कहीं ना कहीं हम इसको रिलेट कर सकते हैं अपने नाम से। मैंने कहा मेरा नाम है राधिका गुप्ता, गुप्ता मेरा सरनेम हो गया, राधिका नाम हो गया। यहाँ पर इन्होंने द्विपद में नाम और सरनेम तो नहीं, लेकिन इन्होंने क्या बोला कि अच्छा एक जीनस रखता हूँ, एक स्पीशीज रखता हूँ। जीनस स्पीशीज क्या है, इधर देखो, सबसे छोटा जीनस और स्पीशीज तो है ही है जो आपका एक्चुअल नाम होगा। जीनस को इन्होंने रखा था यहाँ पर, इसे कहते हैं द्विपद नामकरण। बोलो कितने लोगों को चीजें समझ में आ रही हैं, जल्दी से एक बार बताओ। अभिषेक, वॉल्यूम सभी को क्लियर है? एक थम्स अप का साइन शेयर कर दो कि मैम हमें सारा कुछ क्लियर हो रहा है। अच्छा जल्दी जल्दी से बताओ एक बार, क्लियर है? Okay done. तो जो आ चुके हैं एक बार सेशन को अपने भाइयों बहनों तक भी पहुंचा देना भाई, जो जुड़ नहीं पाए हैं मैम की क्लासेस यहीं चलेंगी डेली सुबह ग्यारह बजे, है ना, तो बता ज़रूर देना। और क्लियर। तो मैम इन्होंने जो बनाया ना, ये बनाया था द्विपद नामकरण। इनका मानना था ये द्विपद में क्या क्या चीज़ें आएंगी।
द्विपद का मतलब है पहला वर्ड जीनस को बताता है और दूसरा शब्द स्पीशीज को बताता है। इन्होंने कहा कि अगर मैं इस फॉर्मूले को लगाऊंगा कि पहले वर्ड में जीनस लिखूंगा दूसरे में स्पीशीज लिखूंगा, तो मैं सबके नाम यहाँ पर जो है वो लिख सकता हूँ, मैं किसी का भी नाम यहाँ पे बना सकता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल याद करना जरा कि अगर मैं बात कर रही हूँ आलू की, पोटैटो की, अब तुम्हें तो पोटैटो मतलब आलू पता है, लेकिन आलू को हम वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम, बायोलॉजिकल नेम जैसे कहते हैं, इसका जैविक नाम क्या है, वहां हम इसकी बात करते हैं सोलेनम ट्यूबेरोसम। बेटा ये नाम आपको इंग्लिश में ही याद करने रहेंगे क्योंकि जितने भी आपके नाम हैं, जैविक नाम जो है, उसकी पूरी एक लिस्ट मैं आपकी ऐड करवा दूंगी, उसको याद कर लेना, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं ना कहीं एक आधा क्वेश्चन इसका मिल जाता है। आलू की बात करें सोलेनम ट्यूबेरोसम है, टमाटर पे आ जाओगे सोलेनम लाइकोपर्सिकम हो जाएगा। अब उसमें मैम मैंने क्या देखा, सोलेनम लाइकोपर्सिकम। अब तुम जाके किसी सब्जी वाले भैया से कहोगे भैया मुझे एक किलो सोलेनम लाइकोपर्सिकम दे दो, भैया तुम्हें भगा देंगे वहां से, यही होगा ना, कहेंगे जाओ अपनी biology की लैब में जाकर बोलना। हाँ मैं केवल biology पढ़ाऊंगी आपको बेटा, फिजिक्स केमिस्ट्री पुष्पेंद्र सर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो तुमने जाके कह दिया भैया सोलेनम ट्यूबरोसम दे देना आधा किलो बढ़िया तरीके से, वो तुम्हें नहीं देंगे। लेकिन तुम्हें ये चीज़ याद रखनी है, ये पहला शब्द बता रहा है इसकी प्रजाति, इसके जीनस को बेसिकली, और सबसे छोटा जो स्पीशीज है वो ट्यूबेरोसम वर्ड लाइकोपर्सिकम से, कि मैंगो की बात करूं मैंगीफेरा इंडिका हो जाएगा, चावल की बात करूं राइजा सटाइवा हो जाएगा। तो ये सभी दो दो शब्दों के नाम को इन्होंने द्विपद नामकरण के अंदर रखा था। क्या ये बात सभी को क्लियर है? बोलो क्लियर है कि नहीं? तो भैया ये कहानी होती है जहां हमने पूरा वर्गीकरण समझा। अब इस वर्गीकरण में पहली हमने प्लांट्स और एनिमल्स को देखा, आपने देखा, देखने के बाद क्या होता है, देखने के बाद आप उसे पहचानते हो कि अचानक से तुम्हारे भी सामने कोई आ जाए तो तुम क्या करोगे, तुम रिकॉग्नाइज करोगे कि यार इसको कहीं देखा था मैंने, कहीं तो देखा था इसको मैंने। अब तुमने देखा तो तुम्हें फटाफट से उसका नाम याद आएगा, अगर आ गया तो, कि अच्छा ये तो मेरे स्कूल में थी या मेरे स्कूल में था था तो भैया उसका नाम फटाफट से याद आएगा। तो यही सब चीज़ें हमने इस पूरी विज्ञान की शाखा क्लासिफिकेशन के अंदर देखा। पहले आप उसको देखेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, फिर आप उसका नामकरण भी यहाँ पर करेंगे। तो इसके जनक इसीलिए हम कैरोलस लीनियस को कहते हैं कि इन्होंने क्या दिया, इन्होंने इस पूरी शाखा को यहाँ पर टेक्सोनॉमी के अंदर बताया था। यहाँ लिख लेंगे it is the branch of science that deals with आइडेंटिफिकेशन, सबसे पहले आप पहचान करेंगे, and nomenclature of the organism. तुम तो बस ये समझ के चलो कि मैम मैं तो एक खुली किताब की तरह हूं, मुझे नहीं पता, मैं तो एक खुली किताब की तरह हूं, मुझे नहीं पता क्या है, बस मेरे सामने बिखरी हुई चीजें, तो मैं पहचानूंगा भी और मैं उनका नाम भी यहाँ पर दूंगा। यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें जीव की पहचान व नामकरण किया जाता है। बोलो किसी को कोई डाउट यहाँ तक कि मैम वर्गीकरण क्या है, हमें समझ में आ गया, नामकरण कैसे किया हमें समझ में आ गया। ठीक है भाई। मैम पेड बैच लेना इंपॉर्टेंट है बेटा। देखो पेड बैच के अंदर हम पूरी डिटेल से सारे एग्जाम को आपके पर्टिकुलर टारगेट करते हुए कवर करेंगे। एक दिसंबर से शुरू हो रहा है, एक दिसंबर से आपका साइंस स्पेशल बैच आ रहा है, तो आप लोग आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ पर चेक कर सकते हो। और तीस नवंबर तक उसका प्राइस जो है वो टू डबल नाइन का है, वरना उसके बाद फोर डबल नाइन वो आपका हो जाएगा। तो एक बार आप लोग एप्लीकेशन पर चेक कर लेना, ठीक है। बिल्कुल अरुण सर के शेयर बिल्कुल ले सकते हैं, एनडीए वाले अलग शेयर होते हैं भाई, बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है, डेफिनेटली कवर करेंगे। तो मैम इसे हम यहाँ नाम देते हैं वर्गीकरण का। अब एक तो हमारा ये बन गया टेक्सोनॉमी, दूसरी तरफ हम जब बात कर रहे थे कि हमने दो मुख्य शाखाएं अपनी पूरी biology की पढ़ी, एक जूलॉजी, दूसरी बॉटनी की, जंतु विज्ञान और आपका वनस्पति विज्ञान या पादप विज्ञान जिसे कहा जाता है। एक तीसरी शाखा और बनती है जिसे कहते हैं माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जीव विज्ञान। अब ये सूक्ष्म जीव विज्ञान की जब बात की जाती है तो माइक्रोबायोलॉजी में आपके वो सभी जीव आते हैं जो तुम नग्न आंखों से, खुली आंखों से नहीं देख पाते। अब मैं तुमसे कहूँ कि अरे मेरे सामने से एक बैक्टीरिया जा रहा था, क्या संभव है? नहीं देख सकते ना। कि मैं कहूँ अरे वो वायरस देखो उड़ रहा है, कोरोना में दिखा कभी कोरोना किसी को? इसीलिए क्योंकि मैम उन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख सकते, वो नग्न आंखों से देखे जा सकते हैं। अभी कुछ सवाल भी कराऊंगी तो जितने आप बहक रहे हो ना, जब सवाल कराऊं तो ये मत कहना मैम सवाल अब हो नहीं रहे होंगे, कहाँ से, तुम्हारा ध्यान तो भटक रहा है। तो इसीलिए बिल्कुल फोकस करके ना चीजों को समझने का प्रयास किया करो। इसी के साथ हमारी जो थर्ड ब्रांच आती है उसे कहते हैं माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रो मतलब सूक्ष्म, वर्ड को समझो, biology मतलब क्या हुआ, जीव विज्ञान, जिसके अंदर हम किसका अध्ययन करते हैं, study of micro organisms, micro organisms यानी कि सूक्ष्म जीवों का अध्ययन।
सूक्ष्म जीव का अध्ययन। अब मन में फिर एक सवाल आना चाहिए कि मैम सूक्ष्म जीव क्या है, मतलब अध्ययन तक तो ठीक है मगर सूक्ष्म जीव यहाँ पर क्या होते हैं? अगेन वही जो आप खुली आंखों से नहीं देख सकते। इस सूक्ष्म जीव वर्ड के अंदर आपके सभी जीवाणु आते हैं, सभी विषाणु आते हैं। कवक की बात करूं, प्रोटोजोआ की बात करूं, यानी कि बैक्टीरिया है, वायरस। किसी ने देखा हो खुली आंखों से तो मुझे बताना जरूर कि मैम मैंने तो देखा था, देखो आपका पता नहीं। हाँ भाई, प्रोटोजोआ, हेलमिंथ, ये सभी जो आप खुली आंखों से नहीं देख सकते, और यही वो हैं जो क्या कराते हैं अल्टीमेटली, बीमारी कराते हैं, रोग का कारक बनते हैं। ठीक है, रोग का कारक बनते हैं। एक्चुअली में यही कोई ना कोई होता है जो कि बीमारी तुम्हें करा देता है, कोई ना कोई। तो इसीलिए याद रखेंगे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अध्ययन को हम माइक्रोबायोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। इसके जनक कौन थे? इसके जनक वो थे जिन्होंने सबसे पहली बार एक जीवित कोशिका की खोज करी थी। जीवित कोशिका एक छोटा जो सेल होता है आपका, जो कि लिविंग हमें दिखाई दिया था, वो सबसे पहला बैक्टीरिया ही दिखा था, सबसे पहला बैक्टीरिया दिखाई दिया था। तो याद रखेंगे इसके फादर एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक, इन्होंने बैक्टीरिया की खोज की थी। बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु, जो क्या है, पहली जीवित कोशिका, पहली जीवित कोशिका। और जीवित कोशिका होने के साथ साथ ये हमको पहला माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी यहाँ पर मिल गया था। हमें समझ में आ गया था कि भाई साहब अब कहानी क्लियर है, सेल भी मिल गया, पहला माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी मिल गया। दरअसल ये काम कर रहे थे थोड़ा अपने गार्डन में, तो वहाँ जो कीचड़ थी वो इनके नाखून में लग गई थी। आए अंदर अपना फिर काम करने लगे, तो वो नाखूनों के अंदर जो मिट्टी थी, जब इन्होंने माइक्रोस्कोप में देखा तो इन्हें समझ में आया कि यार इसके अंदर तो क्या है, पहला मतलब इसके अंदर क्या है, एक जीवित कोशिका नजर आ रही है। तब इन्होंने इस बैक्टीरिया की यहाँ पर खोज करी थी। तब इन्होंने इस पहले, बाकी इन्होंने स्पर्म यानी कि शुक्राणु की, और हम बात करेंगे आगे कि इन्होंने ही सबसे पहली बार खोज की थी प्रोटोजोआ की, स्पर्म की, लेकिन इन्होंने बैक्टीरिया के ऊपर काम किया था। बाद में पहला लिविंग सेल का क्रेडिट इन्हीं को दिया गया था। तो ये आपके माइक्रोबायोलॉजी नाम की शाखा के जनक जो है वो यहाँ पर बन जाते हैं। तो जीव विज्ञान के अंदर ये मुख्य शाखाएं हैं, जूलॉजी, बॉटनी और आपकी माइक्रोबायोलॉजी। तो मैम हम तो बहुत सारी और भी पढ़ते हैं कि स्किन का अध्ययन है तो डर्मेटोलॉजी आएगा, या मैं बात करूं कि हमारे हृदय का अध्ययन है तो कार्डियोलॉजी। अब देखो मैं तुम्हें पूरी biology में पूरी ह्यूमन फिजियोलॉजी होगी। अपने शरीर को समझना इंटरेस्टिंग लगता है या नहीं लगता कि आखिर हमारे शरीर में चल क्या रहा है, हमारा दिल कैसे काम कर रहा है। तुम कहते हो मैम देखा तुझे और दिल में बजी गिटार। भाई साहब दिल में कौन सी गिटार बजती है? ये दिल है एक नॉर्मल ऑर्गन जो कि ब्लड को पंप करता है। तो तुम जितने भी इमोशंस को दिल से कनेक्ट करते हो वो पॉसिबल ही नहीं है, वो काम दिमाग का होता है। लेकिन नहीं मैम, जब जीव विज्ञान के स्टूडेंट नहीं रहते तो हमें पता नहीं चलता, हम बहकी बहकी बातें भी कर देते हैं। तो अपने आप को गलत प्रूव ना करें। दिल का काम केवल कितना, एक मांसपेशी से बना अंग है जो बेचारा टूटता भी नहीं है। मस्कुलर चीज़ कैसे टूट जाएगी? तुम कहते हो दिल टूट गया, हाय मेरा, अरे संभव ही नहीं है भाई। तुम जीव विज्ञान पढ़ोगे तो तुम्हारी हर एक दुविधा का समाधान होगा यहाँ पर कि आखिर ये मसला है क्या। तो ये कुछ मुख्य शाखाएं हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो कुछ आपके बेसिक से अपन पढ़ने वाले हैं, जिसे हम कहते हैं सेल, ठीक है, जिसे हम कहते हैं यहाँ पर सेल। अब सेल की जो हम बात करते हैं, ये कोशिका सबसे छोटी इकाई है कि मैम मैं एक मानव को पढ़ना चाहता हूँ। आपने कहा जूलॉजी के अंदर हम जानवरों को पढ़ते हैं, ठीक है, इंसान भी क्या है, एक जानवर है। और इस पूरे जीवित जो जीव दिखते हैं इनकी सबसे छोटी इकाई क्या है, वो है एक सेल। कि एक छोटा सा सेल, इसके अंदर भी कुछ कोशिकांग होते हैं, लेकिन ये सभी सेल मिलकर के ऊतक बनाते हैं। यानी कि ये मान लीजिए कि मैम हमारे पास क्या है, एक छोटा सा सेल है, ठीक है। ये सेल जब बहुत सारे आपस में ऐसे मिल जाते हैं तो ये बनाते हैं आपका टिश्यू। टिश्यू यानी कि ऊतक। ये है एक कोशिका। देखो भाई, जिसने अब तक biology नहीं पढ़ी है ना, बिल्कुल बेसिक से अगर आज की क्लास समझ में आ गई तो अगली सारी क्लासेस तुम्हारे कनेक्शन के साथ समझ में आएंगी, क्योंकि biology ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ से तुम कुछ भी उठा के पढ़ोगे तो तुम्हें नहीं समझ में आएगा। मैट्रिक्स बनाना बहुत ज़रूरी है, कनेक्शन बिल्ड करना बहुत ज़रूरी है कि आखिर एक सेल आया, उससे हमारा टिश्यू बना, ये बहुत सारे टिश्यू आपस में जुड़ेंगे तो ये क्या कर देंगे, मान लो मैम हमारा एक अमाशय बन गया, हमने एक लिवर तैयार कर दिया, दो गुर्दे बन गए, तो ये सभी ऑर्गन्स को बनाते हैं। जितने भी शरीर में अलग अलग अंग हैं इनका निर्माण करते हैं जब टिश्यूज आपस में बहुत सारे जुड़ जाते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे जो साथी यहाँ पर जुड़े हुए हैं ये अभी भी दिल है कि मानता नहीं, अरे दिल मान जाएगा, पेपर निकलेगा तब, इधर ध्यान दो। तो ये बना आपका ऑर्गन। जब बहुत सारे ऑर्गन मिलते हैं, तुम कहते हो ना कि मैम मेरा पूरा सिस्टम खराब हो गया है। सिस्टम कौन सा? मान लो डाइजेस्टिव सिस्टम है, पाचन तंत्र है। पाचन तंत्र में सिर्फ आप पाचन से रिलेटेड बात करते हो कि शरीर में तुमने खाना खाया, मुख में खाना खाया, मुख से कहाँ गया, आहार नाल, आहार नाल से होते हुए, आहार नाल से होते हुए वो जाता है आपके अमाशय में, और अमाशय से जाता है छोटी आंत में, और छोटी आंत से होता हुआ वो आपकी बड़ी आंत में जाता है, और उसके बाद पूरे मलाशय के रास्ते क्या हो जाता है, ये बाहर निकल जाता है। तो अब ये जो पूरा सिस्टम हम देखते हैं ना, ये कहलाता है पाचन तंत्र। ऐसे ही हृदय से संबंधित कहलाएगा आपका जो परिसंचरण तंत्र है, सर्कुलेटरी सिस्टम है। ऐसे ही हम बात करेंगे कि मैम हमारी किडनी के लिए जो हमारा एक्सक्रीशन का काम करती है, उत्सर्जन का काम करती है, वो है एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो अलग अलग ऑर्गन सिस्टम्स बने, ऐसे सात से आठ सिस्टम पढ़ेंगे अपन, उन्हें कहते हैं ऑर्गन सिस्टम, जिसमें समान काम करने वालों को हम एक साथ पढ़ते हैं, अंग प्रणाली। अब ये सात से आठ नौ अंग प्रणाली की डाइजेस्टिव है, रेस्पिरेटरी है, सर्कुलेटरी है, एंडोक्राइन है, ये मिलकर के बनाते हैं आपको। आपको मतलब ये पूरा का पूरा जो ह्यूमन बॉडी बन जाती है, मानव का शरीर बन जाता है, उसको मानव का पूरा शरीर। तो हम जो पढ़ने वाले हैं ना ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर, मानव के क्रिया विज्ञान में, वो एक एक ऑर्गन सिस्टम को पढ़ेंगे, लेकिन वो कहाँ से बना है मैम? उसकी सबसे छोटी इकाई क्या है? ये सेल है। इसीलिए सेल को कहा जाता है बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ। ये biology की भाषा है, अभी देखना समझना, बहुत सारी चीजें आएंगी समझ में। ये क्या है? आपकी जीवन की मूलभूत इकाई कही जाती है, जीवन की मूलभूत इकाई, या मैं कहूँ स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल यूनिट, संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई, इसको हम यहाँ पर नाम देते हैं, संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई, क्योंकि क्रिया भी यही कर रही है, सारे के सारे काम को भी यही संभाल रही है, और आपका पूरा स्ट्रक्चर अल्टीमेटली पूरा शरीर भी इसी के द्वारा बन रहा है, इसी के द्वारा बन रहा है। बोलो बात समझ पा रहे हो कि नहीं? स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट इसी को कहा जाता है। डन। मैम इतनी कहानी तो हम चलो और समझ गए। हमने कहा ये सेल है हमारे पास, ये कोशिका है हमारे पास। ये biology में सबसे छोटी इकाई तुमसे पूछेगा, अगर उसने लिखा है ना शब्द biology तो तुम कहोगे मैम सेल होगा। अगर वो तुमसे बोले भाई केमिस्ट्री में जाओ, तो केमिस्ट्री में हम और देखते हैं कि हमारे परमाणु हैं, अणु हैं, वो भी और अंदर दिखाई देते हैं, क्योंकि अगर इस सेल में देखूंगी तो इसके अंदर भी कोशिकांग हैं, वो कोशिकांग किससे मिलकर के बने होंगे? कुछ आपके अणुओं से मिलकर बने होंगे, उसके अंदर भी सबसे छोटा परमाणु होता है, तो वहां निकल के आता है एटम की एक परमाणु क्या है, सबसे छोटी इकाई नजर आती है, बेसिक यूनिट जिसको हम डिवाइड नहीं कर सकते। लेकिन उसके बाद भी हमने उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पढ़े, वो केमिस्ट्री वाली भाषा आ जाती है। biology में सेल को हम पढ़ते हैं और सेल से मिलकर के आपका ये पूरा मानव का शरीर बन जाता है। बोलो भाई बात समझ में आई कि नहीं आई?
तुम क्लास की काहे टेंशन लेते हो, क्लास रोज सुबह होगी, ग्यारह बजे होगी, और पीडीएफ आपको rankers gurukul टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। मैं क्लास के तुरंत बाद आपकी पीडीएफ डलवा दूंगी, आप लोग एक बार ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक रहेगा। ठीक, आते हैं आगे। चलो मैम ये भी हम समझ गए कि ये रही हमारी सेल, और इस सेल के अंदर यही सारे सिस्टम्स हैं। एक बार नज़र डाल लेते हैं, जैसे पूरा खाना आपका किस प्रकार से पच रहा है, कि मुख से खाना गया, छोटी आंत, बड़ी आंत, ये पूरी नौ मीटर लंबी एक कैनाल होती है। इस पूरे तंत्र को हम डाइजेस्टिव सिस्टम या पाचन तंत्र कहते हैं। इसी के साथ जब आप सांस लेते हैं, आपने कहा मैम मैंने श्वसन किया, ऑक्सीजन अंदर ली, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ी, हमें तो लगता है सांस ले रहे हैं, नॉर्मल सिस्टम है। ये पूरा सिस्टम रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, श्वसन तंत्र होता है, जहां नाक से लेकर के आपके लंग्स तक यानी कि फेफड़ों तक आपका पूरा एक पैसेज कनेक्ट होता है। बीच में आपका फैरिंग्स भी आएगा, लैरिंग्स भी आएगा, जहां आपका स्वर यंत्र होता है, एडम्स एप्पल जिसे हम कहते हैं, लैरिंग्स को कहेंगे, वॉइस बॉक्स कहते हैं, वो सभी चीज़ें भी आपको यहाँ पर नज़र आती हैं। क्लियर? पूरे फेफड़ों तक कि मैम फेफड़े कैसे कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। बात दिल की जब आती है तो दिल का मामला सिंपल तो नहीं है मैम, दिल का मामला बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन हम इसको बड़े आसान शब्दों में पढ़ेंगे क्योंकि इस दिल के साथ सारी की सारी नसें मेनली यहाँ पढ़ी जाती हैं कि रुधिर क्या है, रक्त क्या है, हृदय क्या है, और हृदय से संबंधित ये जो पूरा आपका नसों का सिस्टम है, एक लाल नसें होती हैं, एक नीली, वो कहते हैं ना भाई हमने तो जोश जोश में नस काट ली, कई एग्जाम्पल सुने होंगे। अब उन्हें ये नहीं पता कि भाई वो नस काटना गलत है। ऊपर जो उभरी हुई नसें होती हैं वो आपके अशुद्ध रक्त को ले जाती हैं, जिन्हें हम कहते हैं शिराएं, और अंदर जो धसी हुई हैं वो होती हैं आपकी आर्टरीज, जिनको धमनी कहा जाता है, जो शुद्ध रक्त को लेकर जाती हैं। तो नसों में भी वैरायटी है मैम, ये लाल और नीला ऐसे ही नहीं दिखता शरीर में, लाल और नीला ऐसे ही नहीं दिखता है शरीर में। तो ये सारा सिस्टम हम पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम में, जिसे परिसंचरण तंत्र कहा जाता है। इसी प्रकार से जब आप बात करते हो आपके शरीर की सारी मांसपेशियां कि मैम कैसे काम कर रही हैं, सारी मस्कुलर सिस्टम, ये जो हम देखते हैं पूरा मांसपेशी क्या है, हड्डियां क्या है, तो मसल्स के सिस्टम को मस्कुलर सिस्टम कहा जाता है। और यही ये मसल्स हमारे ब्रेन से कनेक्टेड हैं, आपकी जितनी भी हड्डियां हैं वो सब आपके पूरे शरीर में इंटरकनेक्टेड हैं। ये सारे सिस्टम हमारे अलग अलग पूरे जीव विज्ञान में हम लोग पढ़ने वाले हैं। देन आता है आपका वो सिस्टम जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैम हम पढ़ाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, हम फोकस के साथ पढ़ रहे हैं या डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, ये मसला सारा हार्मोन का है। ग्रोथ कितनी हो रही है, कोई व्यक्ति बहुत छोटा रह गया, बोना रह गया, कोई बहुत लंबा हो गया, जजंत्रम ममंत्रम वाली हाइट उसने अचीव कर ली, हार्मोनल लोचा है। तो यहाँ जितने भी हमारे अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर हम पढ़ने वाले हैं। स्टार्ट होती है आपके मस्तिष्क में बैठी हुई पिट्यूटरी ग्रंथि से, और इसी प्रकार से आपकी अवटु, परा अवटु यानी कि थायराइड, पैराथायराइड, थाइमस, एड्रीनल, ये सारी ग्रंथियों को हम एंडोक्राइन सिस्टम में पढ़ते हैं। डन। देन आता है आपके वो सिस्टम जो कि प्रजनन आपके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो हम बच्चों को जन्म दे पाते हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। प्रजनन तंत्र इसको कहा जाता है। मानव में अगर हम बात करें मेल्स में अलग और फीमेल्स में अलग सिस्टम होता है, क्योंकि मेन जब हम बात करते हैं मेल अलग फीमेल अलग, और जिनके अंदर दोनों सिस्टम दिखाई देते हैं वो बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म, उनको हम अलग से यहाँ पर पढ़ेंगे। जैसे क्लिनफिल्टर सिंड्रोम बन जाता है, जहाँ कुछ मेल में, कुछ पुरुषों में महिलाओं वाली विशेषताएं आपको दिखाई देती हैं, या कुछ महिलाओं में पुरुषों वाले गुण नजर आते हैं, टर्नर सिंड्रोम जिसे कहा जाता है। तो ये सभी चीजें हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर बात करेंगे, ठीक है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर। Then आता है वो कि मैम स्कूल में बस ये जरूर देखा था, पूरा कंकाल तंत्र, स्केलेटल सिस्टम। मानव के शरीर में 206 हड्डियां, वो 206 हड्डियां पूरी की पूरी तुम्हें याद हो जाएंगी जब हम पूरा स्केलेटल सिस्टम पढ़ेंगे। बहुत बेसिक से कि कुछ हमारे इस सेंट्रल लाइन एक्सिस से जुड़ी हैं, कुछ हमारे हाथ पांव अलग अलग दिखाई देते हैं, टोटल मिला के 206 हड्डियां। इसे पढ़ते हैं कंकाल तंत्र में, जिसको हम कहते हैं स्केलेटल सिस्टम। स्केलेटल सिस्टम, आधे बच्चे तो इसे देखकर ही डर जाते हैं कि मैडम नहीं, कंकाल तंत्र, कंकाल तंत्र। और यकीन मानो इसमें डरने वाला कुछ नहीं है, मतलब तुम अपने शरीर को अगर देख करके डर गए तो भाई ये तो तुम्हारी इंटरनली चीजें चल रही हैं, ये तो बॉडी में सब कुछ चल रहा है मैम, ये तो हमारा ही शरीर है। हमें पता तो हो कि घुटने की हड्डी को पटेला कहते हैं, कि वो जो गोल गोल कटोरी होती है घुटने में, मसला क्या है वहां पर। तो ये सभी चीजें हमें यहाँ पर क्या करनी है, पढ़नी है कंकाल तंत्र के अंदर। तो कुछ ऐसे ही सिस्टम्स होते हैं। इसी प्रकार से आपका मांसपेशी से रिलेटेड मस्कुलर सिस्टम हो जाएगा, जहां सारी मसल्स कि बाइसेप क्या है, ट्राइसेप क्या है, बस मैडम जिम जाने से मतलब है, बाइसेप ट्राइसेप हमें नहीं पता, नाम नहीं पता, याद सब कुछ करना है। तीन सौ बोल्ट, तीन सौ बोन चाइल्ड की होती है, हाँ जी, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वो हड्डियां फ्यूज हो जाती हैं, कुछ हड्डियां आपस में मिल जाती हैं और वो 206 रह जाती हैं। तो जब बच्चा पैदा होता है तो 300 से ऊपर हड्डी होती है, 310 लगभग हड्डियां उसके शरीर में नजर आती हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके बॉडी के सिस्टम्स हैं जो कि इस पूरी मानव की फिजियोलॉजी में हम पढ़ेंगे, और ये सारे सिस्टम्स आते हैं जूलॉजी के अंदर। जब हम बात करते हैं आपके जूलॉजी में, ठीक है, मतलब बॉडी के जितने भी ह्यूमन फिजियोलॉजी में हम बात करें कि मानव के क्रिया विज्ञान में आते हैं ये सभी। इसके बाद जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो हम बॉटनी में पढ़ेंगे, पादप विज्ञान में, कि मैम प्लांट्स के अंदर क्या क्या प्रोसेस चलता है, कि प्लांट्स कैसे सांस लेते हैं, उनमें भी तो श्वसन होता है ना, प्लांट्स भी तो जीवित हैं। मसला वो नहीं है कि वो चल नहीं पा रहे तो मैम उन्हें हम जीवित नहीं कहेंगे। एक्चुअली में जब आप किसी को लिविंग कहते हो ना, चार विशेषताओं पर ध्यान रखना, चार विशेषताओं पर ध्यान रखना, तब आप कहोगे कि वो व्यक्ति जीवित है। अब जीवित में सबसे पहले क्या आता है, वो आती है ग्रोथ, कि मैम ये व्यक्ति क्या कर रहा है, विकास हो रहा है इसके अंदर, कि बच्चा एक साल, दो साल, तीस साल, जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा है उसके अंग भी डेवलप हो रहे हैं, उसके अंदर भी विकास दिख रहा है। तो पहली विशेषता होती है कि वो विकास कर रहा है, हाइट बढ़ रही है, वजन बढ़ रहा है, आदतें उसकी अलग अलग होती चली जा रही है, हार्मोन्स जो हैं वो ग्रो कर रहे हैं, ये सभी चीज़ें। दूसरा आता है जिसे हम कहते हैं रिप्रोडक्शन, कि देखो प्रजनन की विशेषता उनके अंदर उपस्थित होती है।
ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को यहाँ पर बनाने में सक्षम होते हैं। उनके पास अपने अपने ऑर्गन्स होते हैं, नर प्रजनन तंत्र अलग होता है, मादा का अलग होता है, तो उनके थ्रू वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को बनाने में सक्षम होते हैं। फिर आती है वो कहानी मैम जिसे हम कहते हैं कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मुझे आंसर देना। आधे लोग क्लास में बैठे हैं, सबके सामने वीडियो चल रहा है, कुछ ऐसे होंगे जो मैम इस टाइम ना किसी ख्याल में खोए होंगे। हम देख रहे हैं क्लास को बट हमारा ख्याल कहीं और चल रहा है, हम सोच किसी और के बारे में रहे हैं। अचानक से फिर होश आता है, अरे अरे क्लास चल रही थी, ये पार्ट तो मेरा मिस हो गया। आपकी बॉडी में कॉन्शियसनेस है, आप चेतना एक एक्टिव फॉर्म में हो कि अचानक से कोई आके अगर तुम्हारी पिटाई करना शुरू कर दे तो तुम रिवर्स में तो फटाफट से अपना एक रिस्पॉन्स दोगे, एक रिएक्शन दोगे कि भाई तुमने किया कैसे। तो इसे कहते हैं चेतना। ये कोई अगर डेड किसी भी मृत चीज को हम देखें तो उसके अंदर कॉन्शियसनेस नहीं होती, उसके अंदर क्या नहीं होती, चेतना नहीं होती, कि वो एक्टिव नहीं है, वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। तो ये कॉन्शियसनेस होना एक मेजर गुण यहाँ पर माना जाता है कि भैया आप कॉन्शियस हैं। जो व्यक्ति कोमा में होते हैं ना, कहते हैं कोमा नाम की जो बीमारी होती है, कोमा में चला गया व्यक्ति, वो एक्चुअली ब्रेन डेड माना जाता है कि उसका मतलब ब्रेन जो है वो इंटरनली काम कर रहा है बट उसका रिस्पॉन्स कुछ भी नहीं आ रहा, वो कॉन्शियस नहीं है उसकी बॉडी यहाँ पर। और चौथा कहा जाता है जिसे कहते हैं मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म मतलब चयापचय। चयापचय, चयापचय मतलब मैम रोटी खाई, रोटी खाई तो अंदर बॉडी में जैसे ही हमने खाना खाया वो खाना जाकर के टूटेगा, रोटी जाकर के ग्लूकोज में टूटी, अपने धीरे धीरे फॉर्म में ब्रेकडाउन हुई और हमें ऊर्जा देने का काम किया। प्रोटीन खाया, प्रोटीन ने मांसपेशियों का विकास किया। तो पहली चीज देखो, मेटाबॉलिज्म में कुछ टूटता है और कुछ नया बनता है। आपने कहा रोटी खाई तो रोटी ने टूट करके ग्लूकोज दिया और क्या नया बना, एटीपी नया बन गया। तो दो प्रक्रियाएं एक साथ होती हैं मेटाबॉलिज्म में कि शरीर का मेटाबॉलिक रिएक्शन जब अच्छा होता है तभी आपकी बॉडी जल्दी से डेवलप होती है। तुम क्या करते हो, चले गए मैम बाहर का कुछ खा लिया, ऑयली खाना खा लिया, गैस्ट्रिक इश्यूज हो गए, एसिडिटी बहुत बन रही है, अब बताओ क्या करें, हाँ अब बताओ क्या करें। तो भाई ये सब चीज़ें आपकी मेटाबॉलिज्म को बिगाड़ देती हैं। आपसे कहा जाए हरी सब्जियां खाइए, फल खाइए, किसको रास आता है? कौन चाहता है कि मैम हम बैठ करके फल और सब्जी खाएं? हमें तो चाहिए बढ़िया बढ़िया डीप फ्राई फूड, आज पके हुए फ्राई मोमोज ले आओ, हाँ फ्राई नहीं तो चलो स्टीम वालों से काम चला लेंगे, ये नहीं पता अंदर क्या है कि वो मैदा मेटाबॉलिज्म को कैसे बिगाड़ रही है। तो लगभग अगर आपके शरीर में मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो रही हैं, कुछ बन रहा है कुछ टूट रहा है, टूटने को कहते हैं कैटाबॉलिज्म और बनने को कहते हैं एनाबॉलिज्म। ये सारी विशेषताएं बताती हैं कि आप क्या हैं, जीवित हैं, जिसमें कॉन्शियसनेस और मेटाबॉलिज्म एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर माना जाता है। मैम उस दिन का पीडीएफ, राज राहुल मैराथन का पीडीएफ आपको क्लास के बाद प्रोवाइड करा दिया जाएगा rankers gurukul टेलीग्राम चैनल पे। ऑल राइट, तो भाई ये कहलाती है आपकी जीवित चीजें। अब इसी प्रकार से विज्ञान की कुछ शाखाएं जो होती हैं हमारी, उनकी और बात कर लेते हैं कि मैम कौन कौन सी ब्रांचेस होती हैं जो कि हमारे इसके अंदर देखने को मिलती हैं। कि हमने ना ये तो पढ़ा है जूलॉजी, बॉटनी, माइक्रोबायोलॉजी, इकोलॉजी है, साइकोलॉजी है, एनाटॉमी है, मॉर्फोलॉजी है, इनके बारे में सुने हो? इन सब चीज़ों से फैमिलियर हो? कभी सुने हो या नहीं? क्यों भाई ये बताओ, कभी सुने हो? तो मैम इन सब में सबसे पहले हम बात करेंगे, आप बताओ ये विज्ञान की कौन सी शाखा हो सकती है, एक बार सोच के बताओ। जहां पर जहां पर व्यक्ति क्या कर रहा है, माइक्रोस्कोप में कुछ लगा रहा है स्लाइड और फिर देख रहा है कि अच्छा है क्या, उसको अंदर दिखाई दिए छोटे छोटे से कुछ जीव, इसको हम विज्ञान की कौन सी शाखा में मानते हैं? तो यहाँ क्योंकि इसको नग्न आंखों से नहीं दिख रहा, इसीलिए तो ये माइक्रोस्कोप में लगा रहा है, इसको खुली आंखों से नहीं दिखाई दिया, इसीलिए इसने क्या किया, माइक्रोस्कोप में लगाया। इसको पढ़ते हैं माइक्रोबायोलॉजी के अंदर, जिसके जनक एंटनी वैन ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। जैसे अभी हमने डिस्कस किया, इन्होंने सबसे पहली बार सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया था। क्लियर है सबको? इन्होंने सबसे पहली बार सूक्ष्म जीवों, कुछ ऐसे रॉड शेप के, बैक्टीरिया भी अलग अलग शेप के होते हैं, कुछ रॉड में होते हैं, कुछ सर्कल में होते हैं, गोलाकार होते हैं, कुछ स्पाइरल होते हैं, कुछ कॉमा शेप के होते हैं, तो अलग अलग शेप में नजर आते हैं। इसी प्रकार से एक और विज्ञान की शाखा आती है जिसमें हम इस स्ट्रक्चर की बात करते हैं। देखो हम रटेंगे नहीं, जैसा मैंने पहले ही कहा, हम एक एक चीज़ को देखकर समझ कर कि एक्चुअली बॉडी में वो दिखता कैसा है, होता कैसा है, उसका आकार क्या है, कैसा है, देख करके चलेंगे। ये स्ट्रक्चर है हमारे डीएनए का, जिसे हम कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। ये एक आनुवांशिक पदार्थ है जो आपके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, आप में से कितने लोगों को ये लगता है कि मैम मैं ना अपनी मम्मी पे गया हूँ या अपने पापा पे गया हूँ, मेरी हाइट उनके जैसी है या मेरी शक्ल उनके जैसी है या मेरी आवाज़ उनके जैसी है, कुछ ना कुछ गुण आते हैं ना माता पिता जैसे, कि मम्मी की हाइट छोटी थी तो बच्चे की भी छोटी रह गई। ये चीज़ें कब आती हैं? जब वो डीएनए माता पिता से बच्चे के अंदर इनहेरिट होते हैं। समझ पा रहे हैं सभी? तो मैम ये डीएनए के अध्ययन की जो हम बात करते हैं कंप्लीटली, वहां पर विज्ञान की एक शाखा हमने पूरी बनाई जिसको कहा जाता है बायोकेमिस्ट्री। बायोकेमिस्ट्री के अंदर हम पूरे जितने भी सेल के कंपोनेंट्स होते हैं इनके बारे में बात करते हैं कि क्या आपके जैविक घटक हैं और किस प्रकार से आपकी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चीजें इनहेरिट हो रही हैं। होता है कि नहीं होता? तो ये कहलाती है आपकी बायोकेमिस्ट्री। अगली आती है जिसके अंदर हम पूरी सेल के बारे में अध्ययन करते हैं। सेल कंप्लीटली आपके हर एक लेवल पे, आणविक स्तर पे बात करें यानी कि मॉलिक्यूलर लेवल पे, माइक्रोस्कोपिक लेवल पे, उसको हम सेल की biology के अंदर पढ़ते हैं। और सेल biology के जनक को कहा जाता है मुख्य तौर पे जॉर्ज पैलेड, क्योंकि इन्होंने छोटे छोटे जो सूक्ष्म जीव हैं जो आपके सेल के अंदर पाए जाने वाले कोशिकांग हैं, कि मैंने कहा ये सेल है तो सेल के अंदर देखो एक न्यूक्लियस होता है, अभी हम जब सेल डिटेल में पढ़ेंगे तब बात करेंगे। सेल में एक केंद्रक होगा, एक पास में अंतःप्रद्रव्यी जालिका लगी होगी, साथ में कुछ यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया होंगे। जब सबका अलग अलग काम होता है और यही सेल मेनली हेल्प करता है आपकी बॉडी को डेवलप करने में।
ग्रो करने में, इसके अच्छे फंक्शन में। तो जब आप इस पूरे सेल का अध्ययन करते हो कि मसला चल क्या रहा है, तब हम उसे सेल biology के अंदर पढ़ते हैं। क्लियर है? उसको सेल की biology या कोशिका का कंप्लीट जीव विज्ञान कहा जाता है। मैम एक क्वेश्चन मन में आ रहा है, आपने कहा सेल के अध्ययन को सेल biology कहते हैं, विज्ञान की एक शाखा हमने और सुनी है जिसे कहते हैं साइटोलॉजी। कोई बताएगा इसमें अंतर क्या है? साइटोलॉजी, इसे भी कोशिका विज्ञान कहा जाता है हिंदी में। क्यों भाई, कौन बताने वाला है? सेल biology और साइटोलॉजी। देखो बेटा, साइटो वर्ड आ रहा है सेल के लिए। साइटो मतलब सेल, जहां हम सेल के केवल स्ट्रक्चर को समझते हैं, उसके फंक्शन को समझते हैं, वो साइटोलॉजी होती है। लेकिन जब हम उसके पूरे डिटेल में जाते हैं ना कि माइटोसिस हो रही है, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, सेल दो सेल में बना रहा है, चार बना रहा है, डिवीजन हो रहा है, उसको हम सेल biology के अंदर पढ़ते हैं। तो दोनों चीज़ों में क्या है, अंतर है। आप तो ये कह देंगे मैम सेल की biology, इसमें भी मैं सेल पढ़ूंगा, साइटोलॉजी इसमें भी मैं सेल पढ़ूंगा, अंतर है। यहाँ पर आप लिमिटेड चीजें पढ़ते हो, यहाँ पर आप उसके डाइवर्सिफाइड फील्ड को पूरे कंप्लीट डिटेल को पढ़ते हो। तो ये कहलाती है साइटोलॉजी। अगला कि भाई दादा दादी थे, उनसे तीन बच्चे हुए, उनके फिर और आगे जनरेशन बढ़ी, इस पूरे सिस्टम को किस नाम से जाना जाता है? ये विज्ञान की कौन सी शाखा में हम पढ़ते हैं? इसे कहते हैं आनुवांशिकी, जेनेटिक्स। लिटरली ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिन्हें आनुवांशिकी आज तक समझ ही नहीं आई कि मैम जेनेटिक्स है क्या। आप में से भी अगर किसी को डाउट रहा हो तो मुझे एक थम्स अप का साइन शेयर कर देना, एक डिटेल लेक्चर करवा देंगे आपको कि जेनेटिक्स क्या है। बड़ा डाउट रहता है, कौन से जीन था, कौन सा इनहेरिट हुआ, ये सब आपके आनुवांशिकी नाम की विज्ञान की शाखा के अंदर आते हैं और ये सभी आपकी अलग अलग जीव विज्ञान की ही शाखाएं हैं जो हम अपने चैप्टर्स के अंदर पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ हेरिडिटी और वेरिएशन दो चीजों के ऊपर बात करते हैं कि देखो कुछ गुण तो आ गए, हेरिडिटी में आ गए, और अब ऐसा तो नहीं है ना कि जैसे पापा हैं हूबहू तुम वैसे ही दिखो, या तुम्हारे अगर तीन चार भाई हैं तो तुम सारे के सारे एक जैसे दिखाई दो। आपका भाई थोड़ा सा अलग होगा, आपकी बहन थोड़ी सी अलग होगी, कुछ कुछ वेरिएशन होते हैं, तो उसमें आती है आपकी भिन्नता। भिन्न होना भी बहुत जरूरी है, वरना जुड़वा बन जाओगे। तो भिन्नता वाला गुण भी आप इसी के अंदर पढ़ते हैं। ठीक है, कि कुछ चीजें इनहेरिट हो रही हैं और कुछ आप यहाँ पर वेरिएशन भी देख रहे हैं। इसी प्रकार से सबसे इंपॉर्टेंट जो आपकी विज्ञान की शाखा है उसे हम देखते हैं आपका पर्यावरण, इकोलॉजी। biology तो हम पढ़ते ही पढ़ते हैं, हम बायो के साथ एनवायरनमेंट और इकोलॉजी को भी कवर करेंगे, जिसमें हम पूरा का पूरा आपका पर्यावरण विज्ञान, जिसे पारिस्थितिकी तंत्र भी कहते हैं, इकोलॉजी, इनको भी पढ़ेंगे कि भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारा इकोसिस्टम हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। इन्वायरमेंट स्वस्थ है तो हम अपने आप क्या हो सकते हैं, हेल्दी रह सकते हैं, ये हमारे आसपास की चीज़ें सही हैं। अभी देखो कितना पोल्यूशन है दिल्ली के अंदर, लोग चाह करके भी स्वस्थ नहीं रह पा रहे, क्योंकि वो जैसे ही घर से बाहर निकलते हैं, जहां भी रह रहे हैं वो एक गैस चैम्बर में रह रहे हैं। तो इंसान हेल्दी कितना भी हो, ये एनवायरनमेंट उसको प्रदूषित कर ही देगा। इसीलिए आपका एनवायरनमेंट अगर स्वस्थ है, हेल्दी है, तो आप भी अपने आप खुद को हेल्दी फील करते हैं। तो अपने एनवायरनमेंट की रक्षा आपने ही करनी है। ये भी हम इसके इकोलॉजी के अंदर यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर पढ़ेंगे। इसके जनक की बात करें तो ई ओडम का नाम याद रखना, यूजीन ओडम कहा जाता है। ई ओडम इसके जनक कहे जाते हैं। डिटेल में पढ़ेंगे, ई ओडम इसके जनक यहाँ पर कहे जाते हैं। सिगरेट पी रहे हैं, बहुत बुरा हाल है फिलहाल ना पोल्यूशन की वजह से। चलिए नेक्स्ट, आपने देखा, अच्छा चलो मैं तुम्हें बताती हूँ। मैंने कहा तुम आज रेड शर्ट पहन के आए हो, ब्लैक पैंट पहन के आए हो, या तुमने रेड कलर का सूट पहना हुआ है। अब मैंने ये देख करके बताया कि चलो तुम्हारे दो आंख हैं, एक हा-, दो हाथ हैं, एक नाक है, ये मैं देख करके बता रही हूँ। और जब कोई चीज़ देख करके बताई जाती है ना, उसको कहते हैं मॉर्फोलॉजी। मतलब मैं उसके बाहरी स्ट्रक्चर को देख के बता सकती हूँ कि अच्छा क्या क्या स्ट्रक्चर मुझे दिख रहा होगा, क्या क्या अंग मुझे दिखाई दे रहे होंगे। तो वो भी एक विज्ञान की शाखा है जहां आप बिल्कुल ऊपर से एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को देख के बता सकते हैं कि यहाँ पर जैसे फूल है, हमने कहा इसकी पिंक कलर की पेटल्स हैं, मतलब पंखुड़ी हैं, हरे रंग की इसकी साइड में दो बाहर दल दिखाई दे रहे हैं, दो इसके सेपल दिख रहे हैं, तो हम देख करके इसको बता रहे हैं। तो इस विज्ञान की शाखा को हम क्या नाम देते हैं, इसे कहते हैं मॉर्फोलॉजी, यानी कि इसका आकृति विज्ञान, इसका आकृति विज्ञान, जहां हम उसके रूप को देख के बता रहे हैं, उसके रूप को देख करके बता रहे हैं, उसकी स्टडी कर रहे हैं। लेकिन मान लो मैं आपके शरीर के अंदर मैं कहूँ कि अच्छा इसका प्रॉपर एक आमाशय है, एक यकृत दिख रहा है, अंदर दो गुर्दे हैं, गुर्दों के ऊपर दो अधिवृक्क ग्रंथियां लगी हुई हैं, मैं इंटरनल ऑर्गन्स को पढ़ रही हूँ, आंतरिक अंगों का अध्ययन कर रही हूँ। डॉक्टर साहब को यही तो पता होता है। तो डॉक्टर साहब क्या करते हैं, उसकी एनाटॉमी पढ़ते हैं, मतलब इंटरनली क्या क्या ऑर्गन्स हैं, कितनी हड्डी है, कितनी मांसपेशी है। इस विज्ञान की शाखा को एनाटॉमी के नाम से जाना जाता है, जिसमें हम आंतरिक अंगों का अध्ययन करते हैं। बोलो बात क्लियर है कि नहीं? जल्दी जल्दी से बताओ एक बार। देखो बेटा, हम यहाँ पर डिटेल में, जैसे आप लोग की बेसिक से कहते हैं ना, हम बेसिक से हमें नहीं पता है, तो हर एक चीज़ को बेसिक से हम आपको आज इसीलिए बता रहे हैं कि आपका ये जो डाउट है मन में वो दूर हो कि साइंस या biology हम पढ़ने कैसे वाले हैं। अभी कुछ क्वेश्चंस भी मैं आप लोगों को यहाँ पर कराऊंगी। एंड आप लोगों का जो पेड बैच है जिसमें हम पूरा mission 2024 आप लोगों को टारगेट करते हुए तैयारी कराने वाले हैं, वो 1 दिसंबर से आपका शुरू हो रहा है आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे। तो अगर नहीं डाउनलोड किए हो तो कर लेना। और 30 नवंबर तक इसका प्राइस टू डबल नाइन है, बाद में 1 तारीख से फोर डबल नाइन हो जाएगा। तो आप लोग एक बार ज़रूर से चेक कर लेना। वहाँ बिल्कुल डिटेल में हम थ्योरी को करने वाले हैं with practice set, questions and सभी आपकी पीडीएफ के साथ।
एंटरटेनमेंट चल रहा है ना यहाँ पे, बात कर लो मैम, पढ़ना थोड़ी है हमें, बात कर लो मैम। तो इसे कहते हैं एनाटॉमी। मैम एक चीज बताओ, आपने कहा बाहर से देख के बता दिया दो हाथ है दो पाँव है, अंदर से अब तुमने हड्डी भी बता दी एनाटॉमी में। उस अमाशय में, उस हड्डी में चल क्या रहा है, उसको हम किसके अंदर पढ़ते हैं? उसको पढ़ते हैं क्रिया विज्ञान के अंदर, फिजियोलॉजी के अंदर। तो याद रखना तीन चीजें मैंने आपको बताई, इधर देखो जरा, ठीक है। मैंने कहा मॉर्फो, मॉर्फो वर्ड मतलब आता है एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के लिए, बाहरी चीजों के अध्ययन के लिए। तो बाहरी चीजों का अध्ययन एक्सटर्नली हमने देखा क्या क्या चीजें हैं मॉर्फो में पढ़ा। फिर हमने कहा एनाटॉमी, एनाटॉमी में हमने क्या जाना, आंतरिक अंग क्या क्या है। और फिर आता है फिजियो, फिजियो मतलब अं-, अंदर प्रोसेस क्या चल रहा है, क्रियाएं क्या हो रही हैं, कि अमाशय में एच सी एल था उसमें जाके खाना पच गया, तो वो जब हम पढ़ते हैं ना उसको कहते हैं फिजियोलॉजी। बोलो बात समझे कि नहीं समझे? ठीक है, तो इसे कहते हैं फिजियोलॉजी, यानी कि शरीर का क्रिया विज्ञान, कार्यों को समझना कि भैया इसके शरीर में कौन कौन से कार्य चल रहे हैं, कौन सा रिसेप्टर आके कहाँ बंध रहा है, तुमने दवाई खाई तो वो जाके बॉडी में किस ऑर्गन से अटैच हो रही है, क्या क्या चीजें यहाँ पर प्रोसेस हो रही हैं। इसी प्रकार से आपकी जो शाखाएं हैं विज्ञान की, आशा करूंगी वो आपको समझ में आई हूँ। आपने अभी तक ये भी देखा कि मैम कैसे एक इंसान पहले गोरिल्ला चिंपैंजी वाले रूप में था, झुक करके चलता था, और आज वापस से वही दौर आ चुका है कि बढ़ते बढ़ते वो मॉडर्न मैन तो बना, लेकिन मॉडर्न मैन एक आधुनिक आदमी बनने के साथ अब वापस मोबाइल फोन और लैपटॉप्स के अंदर फिर वही स्थिति आती जा रही है। ये जो पूरा अध्ययन हम पढ़ेंगे ना, ये पहले ड्रायोपिथेकस, रामापिथेकस, ऑस्ट्रालोपिथेकस, निएंडरथल, फिर होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस, अब जाकर के homo sapien sapiens modern man, आधुनिक जो आदमी है, मानव है, वो बना है। ये सभी चीजें आप पढ़ेंगे इवोल्यूशन के अंदर कि किस प्रकार से आपका विकासवाद जीव विज्ञान आपको नजर आता है। ठीक है, एक सेकेंड, चलो तो ये सभी चीजें हम पढ़ने वाले हैं इवोल्यूशनरी biology के अंदर। इसी प्रकार से अभी हमने बात की थी कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाएगा, साइटोलॉजी, यानी कि सेल के बारे में हम पढ़ रहे हैं, सेल का अध्ययन की बात कर रहे हैं, कोशिका का अध्ययन। और मान लीजिए मैम सेल ने मिलकर के क्या बना दिया, टिश्यू बना दिया। सेल तो सबसे पहली बार रॉबर्ट हुक ने खोजा था, सेल पढ़ेंगे हम, लेकिन इससे मिलकर के जैसे ही ऊतक बने, ऊतक के लिए वर्ड आता है हिस्टो। क्या आता है, हिस्टो। हिस्टो वर्ड तुम्हें जहां भी दिख जाए समझ जाना हम टिश्यू के बारे में बात कर रहे हैं। हिस्टोलॉजी ऊतक विज्ञान, शरीर के ऊतकों का अध्ययन कि शरीर में कौन-कौन से ऊतक यहाँ पर उपस्थित हैं। क्या ये बात सभी को क्लियर है? तो मैम ये होता है सिस्टम। अभी एक शाखा और आपकी आई। अच्छा, जब आप लोग को कोई प्रॉब्लम होती है तो आप क्या करते हो कि आप टेस्ट कराने जाते हो लैब में, उस लैब को हमने क्या नाम दिया? पैथोलॉजी। पैथोलॉजी अगर कहीं आप जाते हो टेस्ट कराने तो पैथो वर्ड का मतलब होता है बीमारियों से संबंधित, कोई रोग तो नहीं बन रहा बॉडी के अंदर। तो पैथोलॉजी अध्ययन होता है बीमारियों का, रोगों का, कि शरीर में कोई रोग तो नहीं है। और रोगों की जांच कराने के लिए आप कहाँ जाते हो? आप लैब में जाते हो। आप कहते हो भैया मैं लेबोरेटरी में जा रहा हूँ। कौन सी लैब है वो? वो पैथोलॉजी लैब है जहाँ आपके रोगों का अध्ययन किया जाएगा, आपका ब्लड का सैंपल लेंगे, टेस्ट करेंगे, ये सभी चीज़ें आपकी देखने को मिलेंगी। ठीक है कुसुम बच्चे, यूट्यूब पर आप लोगों की डेली सुबह क्लास होगी ग्यारह बजे, ठीक है। और बाकी आपका कंप्लीट कोर्स जो है वो आप लोग को यहाँ पर एप्लीकेशन पर भी कराया जाएगा, तो आप लोग अपने एप्लीकेशन पर भी एक बार डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। डन। इसे कहते हैं पैथोलॉजी। तो भाई ये कुछ शाखाएं हैं। अब जरा देखें मैम हम यहाँ पर कितने पानी में हैं, जरा लगाओ एक क्वेश्चन का answer. Who is known as the father of, ये मत सोचना मैम बेसिक है, मैं तुम्हें कह रही हूँ कि मैं बेसिक भी कराऊंगी और मैं एडवांस भी कराऊंगी, मैं तुम्हें वो भी कराऊंगी जिससे तुम घबराते हो कि मैम ये मत कराओ। तो हम हर एक प्रकार के सवाल और हर एक चीज़ को टफ से टफ, सिंपल से सिंपल, हर प्रकार से करने वाले हैं। लगा दो जल्दी से आंसर। कितना पढ़ा मैडम, कितने पानी में है? प्रीत ठीक है, मनीष, आदित्य, प्रेम, राहुल, प्रशांत, राहुल, ठीक है। ऑल राइट, सो आंसर आ रहा है अरस्तु मैम, इसमें कोई शक नहीं था, कोई दुविधा नहीं थी, अरस्तु साहब ही हैं जिन्हें जीव विज्ञान का जनक यहाँ पर कहा जाता है। अगला सवाल, बॉटनी के जनक किसे कहा जाता है? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन कहलाए जाते हैं? क्विकली भाई एक बार फटाफट से, और समर्थन पूरा चाहिए, चीजें समझ में आई है, क्लियर हुई है तो सेशन को वो अंगूठे वाला बटन, मतलब जीएसटी नहीं कट रही तुम्हारी है, सेशन पे अंगूठे वाला बटन दबा के और भाइयों बहनों तक पहुंचा देना कि भैया मैडम की क्लास रोज सुबह ग्यारह बजे चलने वाली है। ऑप्शन नंबर सी आंसर आ रहा है, बॉटनी के जनक कहे जाते हैं थियोफ्रेस्टस साहब, जिन्होंने किताब भी लिखी थी Historia Plantarum. I hope this is clear. Next question, Historia Animalium book किसने लिखी थी? हिस्टोरिया एनिमेलियम किताब किसने लिखी थी? फटाफट से। biology फ्री क्लासेस यूट्यूब में होंगी क्या? आ, अंकन मलिक बिल्कुल होंगी, सुबह ग्यारह बजे डेली आपकी फ्री क्लासेस यूट्यूब पर चलेंगी। अरस्तु साहब ने लिखी थी, ये सी आंसर कौन लगा रहा है भाई? हिप्पोक्रेट्स ने थोड़ी करा था, अरस्तु साहब ने लिखी थी, क्योंकि इन्हीं को कहा जाता है। देखो इनके नाम के आगे फादर ऑफ biology भी लिख देना, इन्होंने जीव विज्ञान का भी जनक कहा जाता है, मतलब इसकी भी खोज करी। इनको फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है, और इन्हीं को कहा जाता है फादर ऑफ एम्ब्रायोलॉजी। अब ये क्या है मैम? इसे कहते हैं भ्रूण विज्ञान। जब बच्चा भ्रूण अवस्था में होता है तो भ्रूण विज्ञान का जो पूरा अध्ययन है, इसके भी जनक किसे कहा? अरस्तु साहब को कहा। तो तीनों क्रेडिट इन्हीं के नाम है, आप लगा सकते हैं आंसर, आपका अरस्तु बिल्कुल सही हो जाएगा। इन्होंने जानवरों के अध्ययन के ऊपर काम किया था। अगला कह रहे हैं branch of science dealing with the study of skin of man, मनुष्य की त्वचा के अध्ययन से संबंधित विज्ञान की शाखा कौन सी है? अब यहाँ बात आती है एलिमिनेशन मेथड की। देखिए क्या आंसर लगाएंगे। पवन शर्मा परेशान मत हो, देखो कुछ चीजें ऐसी होती हैं परिस्थितिवश जो आपके कंट्रोल में नहीं होती, तो फिलहाल के लिए आपका जो स्टडी से नाता है, पढ़ाई से नाता है, वो कहीं भी किसी भी प्रकार से अफेक्ट ना हो। आपकी क्लासेस डेली चल रही हैं, आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, ज़्यादा अच्छा होगा। ऑप्शन आ रहा है मैम डर्मेटोलॉजी। मैम फिजियोलॉजी आपका जो शरीर के इंटरनल ऑर्गन्स की क्रियाएं थी उसको समझने का विज्ञान था, ये भी नहीं होगा। एनाटॉमी आपने बनाया, अंदर के अंग जो हैं उसके बारे में पढ़ते हैं और बाहर के स्ट्रक्चर को मॉर्फोलॉजी कहते हैं। अब बचा क्या? डर्मेटोलॉजी। जब तुम्हें ना भी पता हो तो तुमने एलिमिनेट कर लिया, हमें पता चल गया। और वैसे भी अगर हम बात करें तो देखो भाई, कहीं पर भी डर्मा वर्ड लिखा मिल जाए मतलब स्किन के बारे में बात हो रही है। कहीं तुम्हें गैस्ट्रिक शब्द लिखा मिल जाए मतलब अमाशय के बारे में, स्टमक के बारे में बात हो रही है, ठीक है। कहीं आपको हेपेटिक वर्ड लिखा मिल जाता है तो समझ जाइएगा यकृत का अध्ययन चल रहा है, यक, लिवर के बारे में। ये वो ट्रिक्स हैं जो याद रहेंगे तो biology में समस्या नहीं आएगी, ठीक है। रीनल वर्ड दिख जाए तो समझना कि मैम किडनी का अध्ययन कह रहे हैं या किडनी से संबंधित कोई चीज आपकी चल रही है, वृक्क से संबंधित। आपसे कार्डियक वर्ड लिखा मिल जाए तो हार्ट से संबंधित, हृदय से संबंधित, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपका जो कई सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो हम विद टाइम सीखे सीखेंगे, ये मिल जाए ना, समझ जाना अच्छा किसकी बात चल रही है। तो डर्मेटो डर्मेटोलॉजी मतलब स्किन का अध्ययन यहाँ पर कह रहा है। कभी कार्डियोलॉजी लिख दे तो हार्ट का अध्ययन है, रीनो या नेफ्रो वर्ड आ जाता है तो किडनी का अध्ययन है, हेपेटोलॉजी लिवर का अध्ययन है, गैस्ट्रोलॉजी स्टमक का, इसके डॉक्टर को गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट कहते हैं। ये सभी चीजें आपकी रहती हैं। अगला सवाल, इंसेक्ट का अध्ययन क्या कहा जाता है? कीट कीड़ों का अध्ययन क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर क्या आंसर लगाने वाले हैं? मैम की क्लास का पीडीएफ आपको rankers gurukul टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। क्लास के बाद में एक बार आप लोग चैनल वो उस पर टेलीग्राम पे जरूर से चेक कर लेना। करेक्ट। एंटोमोलॉजी कहा जाता है कीट विज्ञान। अब हिंदी में तो मैम समझ गए, इंग्लिश में एंटोमोलॉजी, ये आपके आर्थ्रोपोडा के अंदर कीट आते हैं, उसमें हम पढ़ेंगे एंटोमोलॉजी। इक्थायोलॉजी मछलियों के लिए होता है। नियोनेटोलॉजी किसी भी हम जब बात करते हैं जो नवजात शिशु होता है उसके अध्ययन के बारे में चर्चा करते हैं। C option is the right.
अगला देखो, binomial nomenclature was introduced by, द्विपद नामकरण की खोज या शुरुआत किसने करी थी? द्विपद नामकरण की शुरुआत किसने करी थी? फटाफट से भाई जल्दी से एक बार आंसर कर दो। और कल भी हम इसके आगे अपने डिटेल में चैप्टर को शुरू करेंगे, कल सुबह ग्यारह बजे सेम टाइम पर आपकी क्लास होगी। एक ऑप्शन लगा रहे हैं कैरोलस लीनियस, ठीक है, लीनियस साहब ने द्विपद नामकरण की खोज करी थी। अगला आपसे कह रहा है ब्रांच ऑफ biology, यानी कि विज्ञान की वो शाखा जो जीव की पहचान, नामकरण और वर्गीकरण से संबंधित है, वो विज्ञान की कौन सी शाखा है? विज्ञान की कौन सी शाखा है जहां हम पहचान भी करते हैं, वर्गीकरण भी करते हैं और इसका नॉमेनक्लेचर भी करते हैं, नामकरण भी करते हैं। डी और सी में कंफ्यूजन हो रहा है मैम, ठीक है। देखो भाई इसको कहते हैं टेक्सोनॉमी, अभी तो बात करी थी, इसको वर्गीकरण कहा जाता है, टेक्सोनॉमी कहा जाता है। टेक्सोनॉमी के अंदर हम तीनों ही चीजें करते हैं, पहचानेंगे, सबसे पहले देखा, पहचाना, पहचान के उसको वर्गीकृत किया कि भाई जानवर में दिख रहा है या प्लांट्स में, और फिर मैंने उसका नाम दे दिया। तो ये सभी चीजें आएंगी आपके इस पूरे टेक्सोनॉमी शाखा के अंदर, टेक्सोनॉमी नामक शाखा के अंदर। अगला कह रहा है इसकी मूल इकाई क्या है, वंश, परिवार, जाति या गण? मूल इकाई, बेसिक यूनिट, जल्दी से बताओ एक बार। बिल्कुल नीतू ले सकते हैं जीडी के लिए, वेरी गुड। सबसे छोटी इकाई स्पीशीज कही जाती है, जिसे हम जाति कहते हैं। अभी बात की थी ना, स्पीशीज कौन सी है, होमो सेपियंस में सेपियंस बर्ड स्पीशीज के लिए आता है। तो सबसे छोटी इकाई kingdom, phylum, class, order, family, genus, species की कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक। पॉट्स को साफ रखो वरना फैमिली बीमार हो जाएगी। ट्रिक के साथ याद रखेंगे बढ़िया तरीके से। अगला सवाल है बैक्टीरिया की खोज किसने करी थी? Antony van Leeuwenhoek, Robert Brown, Robert Koch या रॉबर्ट हुक? या फिर रॉबर्ट हुक, फटाफट से। चलिए कैलाश, आपके सभी एग्जाम्स के लिए फॉर ऑल एग्जाम्स मैं आपको कंप्लीटली करवाऊंगी। जो साइंस स्पेशल बैच आपका है, जो आरजे विक्रमजीत एप्लीकेशन पे एक दिसंबर से शुरू हो रहा है, आप रेलवेज की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की कर रहे हो, बढ़िया तरीके से उसमें आप लोगों की जो साइंस का वेटेज है, बेटा फिजिक्स केमिस्ट्री सर आपको कराएंगे, बायो मैं आपको कराऊंगी, और मिलकर के आपकी साइंस का जो डर है ना उसको करेंगे खत्म, ताकि आप विज्ञान में एटलीस्ट अपना एक भी क्वेश्चन खराब ना करो, गलत ना करो। बैक्टीरिया की खोज की बात कर रहा है, एंटनी वैन ल्यूवेनहॉक ने इसकी सबसे पहली बार खोज यहाँ पर करी थी। रॉबर्ट ब्राउन की कहेंगे तो वो अभी हम आगे सब सेल में पढ़ेंगे कि न्यूक्लियस खोजा था, केंद्रक। रॉबर्ट कोच ने जर्म थ्योरी दी थी डिजीज की। रॉबर्ट हुक ने सेल की खोज करी थी, जो पहला मृत कोशिका डेड सेल यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है, डेड सेल यहाँ पर कहा जाता है। तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों के क्वेश्चंस जो हैं वो बनते हैं। नेक्स्ट है study of heredity and variation, आनुवांशिकता और भिन्नता के अध्ययन को क्या कहते हैं? इसके अध्ययन को क्या कहते हैं? कर दो जल्दी से आंसर। आनुवांशिकता और भिन्नता के अध्ययन को क्या कहा जाता है?
वेरी गुड। अभी बात की थी ना कि मैम भैया बहन जितने भी हैं वो सब समान तो नहीं होंगे ना, कुछ तो भिन्न होंगे। क्यों? क्योंकि मैम वहाँ हम बात कर रहे हैं जेनेटिक्स की, कुछ तो वेरिएशन भी हमें दिखाई देता है। आनुवांशिकी नाम की शाखा है जिसके अंदर हम इस पूरे अध्ययन को यहाँ पर कवर करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि what is the name of a group of similar cells performing a specific function. विशिष्ट कार्य करने वाली समान कोशिकाओं के समूह का नाम क्या है? जल्दी से एक बार कर दो आंसर। सेम टाइप का काम कर रही है, एक जैसी कोशिकाओं का समूह है, उसको क्या कहा जाएगा? मैम ट्विंस तो होते हैं, ट्विंस वाली कहानी अलग है डच, ट्विंस वाली कहानी भी बताऊंगी, ट्विंस अलग होते हैं। ट्विंस का केस और नॉर्मली जो हम देखते हैं हमेशा तो ट्विंस वाला केस नहीं बनता ना, यूजुअली तो भाई बहन अलग अलग होते हैं, दिखते समान नहीं है, कुछ गुण समान दिखाई दे जाते हैं। आंसर आ रहा है मैम ऊतक, क्योंकि हमने बात करी थी, इसने कहा ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स, और सेल कोशिका जब आपस में जुड़ती हैं तो क्या बनाती हैं? ऊतक यहाँ पे बनाती हैं, टिश्यू यहाँ पे बनाती हैं, तो इसी को हम ऊतक विज्ञान कहते हैं। हिस्टोलॉजी इसके अध्ययन को यहाँ पर कहा जाता है, हिस्टोलॉजी इसके अध्ययन को कहा जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। पूछा है जीव विज्ञान की शाखा जिसमें जीवित और उसके पर्यावरण के बीच का जो संबंध है उसको आप किस नाम से जानते हैं, वो कौन सी शाखा है which deals with the relationship between living और उनके एनवायरनमेंट की। मैं कोई जीवित जीव हूँ और मेरा आसपास का जो भी पर्यावरण है इससे जो मेरा संबंध है, जो रिलेशनशिप है, अब जरूरी नहीं है ना रिलेशनशिप एक ही हो, तो ये जो रिलेशनशिप है इसका नाम क्या है कि ये रिश्ता क्या कहलाता है। अब ये रिश्ता क्या कहलाता है ये आंसर आज आप लोग मुझे देने वाले हो क्लास के अंत में ऑफलाइन कमेंट में, और मैं सबके आंसर्स चेक करने वाली हूँ। कल सबका ना बढ़िया सा नाम लगाऊंगी कि तुम कितने कितने आंसर सही करके आए हो, कि तुमने सही ऑफलाइन कमेंट में आंसर दिया है। तो ये आज आपका होमवर्क क्वेश्चन है। आशा यही करूंगी कि आज हमने जितना भी पढ़ा आप सभी को चीज़ें यहाँ पर क्लियर हुई हों। एक बार एक थम्सअप का साइन मुझे मिल जाए कि मैम हमें सब कुछ समझ में आ गया, आपने जो भी आज बताया। इसी प्रकार से रोज़ सुबह ग्यारह बजे आप लोग की क्लासेस रहेंगी एंड हम इसी प्रकार से अपने सवालों को भी यहाँ पर समझते हुए चलेंगे। बेटा देखो कॉन्सेप्ट जानना बहुत ज़रूरी है, ये नहीं कि मैम हमने ना सौ सवाल बोले थे, एक पीडीएफ में मिल गए थे, कर लिए, ख़त्म कर लिए, पेपर दे आए। कब कहाँ तुम्हें घुमा देना एग्जामिनर तुम्हें भी नहीं पता। तो मेक श्योर कि आप बढ़िया तरीके से कॉन्सेप्ट को समझते हुए रोज कंसिस्टेंसी के साथ, ये वादा आज आप लोग मुझे इस क्लास में कर दो कि मैम हम लगातार डेली बेसिस पे, कि अगर मैडम यहाँ पर हैं सुबह ग्यारह बजे तो मुझे आप सबकी प्रेजेंट चाहिए कि भाई ऐसा ना हो एक दिन छोड़ दिया अगले दिन देख लिया। जहां तुमने ये काम किया फिर मत कहना मैम कहाँ गया समझ में नहीं आ रहा, ये बीच का कैसे गायब हो गया। ऑल राइट, सचिन यादव, ये बिल्कुल बेसिक था जो हमने पढ़ा ना, बिल्कुल बेसिक था बेटा, इससे ज्यादा बेसिक biology में कुछ नहीं है। अब जो पढ़ेंगे वो चीजें आगे आगे आपकी समझ में आएंगी, बढ़ती चलेंगे हम। क्लियर? चलिए तो मिलेंगे आप लोगों से कल सुबह सेम टाइम, और एप्लीकेशन पे आरजी विक्रमजीत ऐप पे एक दिसंबर से आप लोगों की क्लासेस शुरू हो रही हैं। एक दिसंबर से आप लोगों की क्लासेस शुरू हो रही हैं एप्लीकेशन पे। आप लोग आरजी विक्रमजीत ऐप को डाउनलोड कर लेना आपने अगर नहीं किया है, और वहां पर आप लोगों का जो साइंस स्पेशल बैच है वो शुरू हो रहा है एक दिसंबर से, तो ज़रूर से जुड़ें, ज़रूर से जुड़ें और इसी प्रकार से अपने विज्ञान के डर को दूर करें। और हाँ, अगर सेशन हेल्पफुल रहा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। मिलेंगे आप लोगों से कल, till then have a very good day, thank you so much.